नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे चीन के एक नए कच्चे चिट्ठे के बारे में। Arunachal Pradesh में कुछ स्थानों का नाम बदलने के साथ ही खबर आ रही है कि उसने दक्षिणी हिंद महासागर क्षेत्र में भी कई स्थानों के नाम मंदारिन भाषा में रख दिए हैं। भारतीय संप्रभुता से छेड़छाड़ करने से चीन बाज नहीं आ रहा है। चीन ने यह हिमाकत इस बार दक्षिणी हिंद महासागर क्षेत्र में की है। चीन की उकसावे वाली हरकतें अब केवल वास्तविक नियंत्रण रेखा या Arunachal Pradesh तक ही सीमित नहीं रह गई हैं। विश्व पटल पर अपनी धाक जमाने की कोशिश करता चीन अपनी विस्तारवादी नीतियों की छाप भी छोड़ता जा रहा है। इसी क्रम में चीन ने दक्षिणी हिंद महासागर की गहराई में स्थित 19 समुद्री तलों के नाम बदल दिए हैं। चीन की यह कार्रवाई भारत की संप्रभुता और हिंद महासागर क्षेत्र में भारतीय प्रभाव क्षेत्र में सीधा सीधा दखल है और भारत को कमज़ोर करने की उसकी कोशिशों का हिस्सा है। रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि चीन के इस कदम को भारत की घेराबंदी के रूप में देखा जाना चाहिए। हिंद महासागर में चीनी दखल बढ़ रहा है, उसकी हरकतों से यही आभास हो रहा है। इससे पहले चीन ने 2 अप्रैल को Arunachal Pradesh में 11 जगहों के भौगोलिक नाम बदल दिए थे, जिसकी भारत सरकार ने कड़ी निंदा की थी और चीनी दावों को सिरे से ही खारिज कर दिया था। इस घटना के एक दिन पहले ही चीन ने दक्षिणी हिंद महासागर की गहराई में स्थित 19 समुद्री तलों के नाम बदल दिए, जो भारतीय प्रायद्वीप से लगभग 2000 किलोमीटर दूर हैं। ऊपर से तुर्रा ये है कि चीनी प्रचार मीडिया इसे बीजिंग का Soft Power प्रोजेक्शन बता रहा है। मालूम हो कि इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी ने 2011 में China Ocean Mineral Resources R and D Association के साथ मेडागास्कर के पास हिंद महासागर के दक्षिण पश्चिम रिज में 15 साल के लिए एक उत्खनन अनुबंध किया था, जो चीनी मुख्य भूमि से दूर था। गौर हो कि हिंद महासागर में चीन को आवंटित किए गए समुद्री इलाके से उत्तर स्थित दक्षिण पश्चिम रिज में भारत के साथ भी इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी ने कीमती धातु पॉलीसल्फाइड के उत्खनन के लिए अनुबंध करार किया था। हिंद महासागर में चीन द्वारा नामित 19 समुद्री तल सुविधाओं में से 6 ओमान के तट और अफ्रीकी हॉर्न से दूर जिबूती के चीनी बंदरगाह के करीब हैं। इनके अलावा मेडागास्कर के तट पर चार Sea Bed Features हैं, आठ हिंद महासागर के दक्षिण पश्चिम रिज पर और एक अंटार्कटिका की ओर गहरे हिंद महासागर में रिज फीचर्स के पूर्व में स्थित है। मामले पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए साउथ ब्लॉक के एक अधिकारी ने कहा, Arunachal Pradesh और गहरे हिंद महासागर में विविध भौगोलिक स्थानों का नाम बदलना चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की मध्य साम्राज्य की मानसिकता को दर्शाता है और 19वीं शताब्दी में प्रभुत्व और शक्ति को प्रोजेक्ट करने के लिए ब्रिटिश शाही दृष्टिकोण को दर्शाता है। उन्होंने कहा कि यहाँ तक कि चीन में तैनात राजनयिकों को उनके राजनयिक कागजात पेश करते समय मंदारिन नाम दे दिया जाता है। विदेश सेवा के एक भूतपूर्व सचिव जो कि चीन में भी तैनात रहे थे का कहना है कि Arunachal Pradesh में भौगोलिक स्थानों के नाम बदलने और प्रदेश को झांगनान या दक्षिण तिब्बत बताना चीन की एक चाल है इस क्षेत्र को विवादास्पद बताने के लिए। परंतु हिंद महासागर में फीचर्स का मंदारिन में नामकरण करना धौस पट्टी दिखाने की कोशिश है। सच्चाई तो यह है कि जब भी किसी इलाके पर चीन अपना गैरकानूनी अधिकार जताना चाहता है तो सबसे पहले उसका नाम बदलना शुरू कर देता है। जैसा कि चीन ने साउथ चाइना सी पर अपना अधिकार बताने से पहले उसने टापुओं का मंदारिन में नामकरण करना शुरू कर दिया था। अटाल वुडी आइलैंड को उसने सांसा सिटी का नाम दे दिया। चीन की हरकतों पर भारत और उसके मित्र देशों की पैनी नज़र बनी हुई है और उसकी साम्राज्यवादी नीतियों का माकूल जवाब देर सबेर ज़रूर ही दिया जाएगा। चीन को हिंद महासागर नाम से भी आपत्ति है। उसका कहना है कि Indian Ocean भारत का नहीं है, इसलिए इसे हिंद महासागर नहीं कहा जाना चाहिए। केवल यही नहीं, चीन भारत को घेरने के लिए हम्बनटोटा बंदरगाह, Coco Island और ग्वादर पोर्ट पर अपने नेवी से संबंधित सुविधाओं को तो बढ़ा ही रहा है, उसने मालदीव पर भी कोशिश की थी कि वहाँ पर भी एक नेवल बेस बनाया जा सके। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।